अभी कुछ एक घंटे पहले एक कंटेनर तेज गति में आ रहा था इधर से, थोड़ा रोड ज़्यादा अत्यधिक ख़राब होने के कारण वो अपना संतुलन खो बैठा, तो यहाँ बाइक से जाने वाले की एक तो मौके पे ही मौत हो गई और ट्रक पलटी खा गया खेत में और वहीं पे ड्राइवर की भी मौके पे मौत हो गई और एक को यहाँ पे जो आसपास पड़ोस में खेतों वाले और क्रेन की सहायता से उसको निकाला गया, उस वो तो बच गया है। और
क्या और भी लोग दबे होने की आशंका है?
हाँ, अभी दबे होने की आशंका है, जे सी बी और क्रेन की मदद से ढूंढा पर अभी कुछ मिला नहीं, अभी और प्लाई हटा के देख रहे हैं।
टोटल मौत कितनी हुई?
तीन होने की आशंका है, दो तो ऑन the date मर चुके हैं और एक को अभी और ढूंढने की कोशिश जारी है, शायद मिल जाए।
एम्बुलेंस में भी
एम्बुलेंस वालों ने किसी भी प्रकार का कोई सहयोग नहीं करा है और उनको कहा तो और उन्होंने कहा कि भोपाल बात करो। तो मेरा तो भाई सभी प्रशासनिक लोगों से निवेदन है कि यहाँ पर अभी तक कोई प्रशासनिक आला अधिकारी भी नहीं आया मौके पे। ये सब आस पड़ोस की जनता ने ही सहयोग किया और उनके सहयोग से ही इनको निकाला गया है, ना कोई एम्बुलेंस की कोई मदद दी गई है और ऊपर से हमसे कहा कि फ़ोन लगा के बात कर लो।
आप आपके द्वारा एक व्यक्ति को बचाया भी गया, एक व्यक्ति घायल
डेड बॉडी भी लेके नहीं गए?
जी, एक व्यक्ति को बचाया गया, उसे सुरक्षित रूप से भोज अस्पताल पहुंचाया गया है।
हुआ,
अब क्या पता उसका उपचार हो रहा कि नहीं हुआ, क्योंकि प्रशासन की हालत तो इसी ख़राब लग रही है साहब।
नाम बता दीजिए आपका।
मेरा नाम जितेंद्र मकवाने, स्थानीय निवासी हूँ और ये हमारे आसपास मकवाने परिवार के सब खेत हैं। और एक और निवेदन है मेरा प्रशासन से कि ये रोड की हालत अत्यधिक ख़राब हो चुकी है, हर दो चार दिन में ऐसे मतलब एक्सीडेंट हो रहे कि यहाँ व्यक्ति को बचना बिल्कुल असंभव स्थिति है। तो मेरा निवेदन है कि थोड़ा उस पर भी ध्यान दिया जाए।